हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू आवर चैनल दोस्तो आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे प्रदूशनर पर दस लाइन निबंध तो चलिए इस वीडियो को सुरू करते हैं पहली लाइन प्रदूशन प्राकृतिक शंसाधनों में कुछ आवांची तत्वों को मिलाने की क्रिया है लग लग लोग लाइन하면 शंसाधन प्राकृतिक शंसाधनर भी लाइन के दरेता हैं इस चानल शंसाधनर प्रण के ड्राथ निते हैं दूसरी लाइन प्रदोशन के मुख्य प्रकार वायू प्रदोशन, जल प्रदोशन और भूमी प्रदोशन है प्राइन प्रदोशन है झाल तीसरी लाइन प्रकृति के साथ साथ मानवी गतिविधियां दोनों प्रदूशन के लिए जिम्मेदार है तीसरी लाइन प्रकृति के लिए जिम्मेदार है चोथी लाइन प्रदूशन के प्रकृति कारण बार्थ जंगल की आग और ज्वाला मुखी आदी है झाल पाचवी लाइन प्रदूशा एक राश्टी नहीं बलकी एक वैस्विक समस्या है झाल छटवी लाइन प्रदूशन को रोकने के लिए पुनह उप्योग, कम करना और पुनर चक्रन सबसे अच्छे उपाई हैं साथवी लाइन अमल वर्सा और ग्लोबल वर्मिंग प्रदूशन के परिडाम है आठवी लाइन प्रदूशन हमेशा जानवरों और इंसानों परनकारात्मक प्रभाव डालता है को लाता है नवी लाइन प्रदूशी थवा और पानी इंसानों और जानवरों में कई बिमारियों का कारण बनता है उवी बिमार फिर जानवरों में का बिमारों में प्रदूशी तरफियों और जाना बनता है दसवी लाइन हम परियावरण के अनुकूल संसाधनों और सौर पैनलों का उपियोग करके प्रदूशन को रोग सकते हैं दोस्तो वीडियो अच्छी लगेत वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद